नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Yadav और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel voice of Divyang. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा लें ताकि जो भी नई नोटिफिकेशन है वो आपको मिलती रहे। दोस्तों, लगातार दिव्यांगजनों द्वारा आवास योजना को लेकर धरना प्रदर्शन किए जा रहे थे और लगातार दिव्यांगजन आवास योजना की मांग सरकार से कर रहे थे। तो उन दिव्यांगजनों के लिए आज एक मैं बहुत अच्छी खबर देने वाला हूं जो आवास योजना की मांग कर रहे थे, जिनको आवास योजना की आवश्यकता है, उनके लिए आज की ये जानकारी बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो के आखिर तक आप बने रहें। जो दिव्यांगजन आवास योजना का इंतज़ार कर रहे हैं, जिनको आवास योजना की आवश्यकता है, उनके लिए आज मैं ये बहुत ही बड़ी खबर बताने जा रहा हूं। तो उनके लिए आज की ये जानकारी बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। तो जो दिव्यांगजन इसके बारे में जानकारी लेना चाहते हैं वो इस वीडियो को आखिरी तक देखें, इस वीडियो में आखिरी तक बने रहें। उनके लिए आज एक मैं बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, उन दिव्यांगजनों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा उत्तर प्रदेश सरकार योजना की मांग कर रहे थे। इसके लिए दोस्तों लगातार दिव्यांग दिव्यांगजनों द्वारा आवास योजना को लेकर जगह जगह धरना प्रदर्शन किए जा रहे थे और सरकार से लगातार दिव्यांगजन आवास योजना की मांग कर रहे थे। तो जिन दिव्यांगजनों को अभी तक आवास योजना का लाभ नहीं मिला है, उनके लिए मैं आज एक बहुत बड़ी जानकारी देने वाला हूं। सीएम आवास योजना के अंतर्गत दोस्तों योगी सरकार का दिव्यांगों को बड़ा तोहफा, पंचानवे हजार लोगों को मिलेगा आवास और पक्का मकान। इसके लिए दोस्तों तीन सौ छियासी करोड़ रुपए की मंजूरी सरकार ने दे दी है। मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत चालू वित्त वर्ष में पैंसठ हजार से अधिक दिव्यांगजनों को आवास मुहैया कराए जाएं जाएंगे। दोस्तों, वहीं चालू वित्तीय वर्ष में इस योजना के तहत कुल पंचानवे हजार पाँच सौ तैंतीस लाभार्थियों का आवास आवंटित किए जाने की तैयारी में सरकार है। बता दें कि प्रधानमंत्री आवास योजना में आवास योजना ग्रामीण के तहत आवास मुहैया कराए जा रहे हैं। तीन सौ छियासी करोड़ रुपए की मंजूरी मिल गई है। योजना के तहत वर्ष 2023-2024 में सर्वाधिक आवास उपलब्ध कराए जाने का लक्ष्य रखा गया है। दोस्तों, और किन लोगों को इस योजना का लाभ मिल सकता है, किन दिव्यांगजनों के अलावा और इस योजना का लाभ किन लोगों को मिल, मिलने वाला है, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामीण के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में प्राकृतिक आपदा, जिन लोगों का प्राकृतिक आपदा जैसे बरसात की वजह से उनका मकान अगर गिर गया है तो उनको भी इस योजना का लाभ मिल सकता है। कालाजार, अगर वो किसी गंभीर बीमारी की वजह से पीड़ित रहे हैं और उनको भी इस योजना का लाभ मिल सकता है।
लोगों को भी इस योजना का लाभ मिल सकता है, जो जैसे आदिवासी जाति मुसहर जैसे इसके अंतर्गत आते हैं और इन जातियों को इस योजना का लाभ मिल सकता है। जो कोल हैं, सहरिया हैं, थारू हैं, लोहार हैं, नट हैं और इसके अलावा दिव्यांगजनों को इस योजना का लाभ मिलेगा और जो लोग कुष्ठ रोग से प्रभावित हैं उनको भी इस योजना का लाभ मिलने वाला है। तो दोस्तों, दिव्यांगजनों के लिए एक बहुत बड़ी खबर, जो दिव्यांगजन आवास योजना का इंतजार कर रहे थे उसकी घोषणा सरकार ने कर दी है और इसके लिए तीन हज तीन सौ छियासी करोड़ रुपए की जो मंजूरी मिल गई है। दोस्तों, बता दूं कि ये योजना ग्रामीण क्षेत्रों के लिए ही दी गई है। ये आवास योजना जो दिव्यांगजन या जो भी लोग इसका लाभ लेना चाहते हैं, जो लोग ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, जो गांव में रहते हैं, उनको इस योजना का लाभ मिलने वाला है, मुख्यमंत्री आवास योजना। तो उत्तर प्रदेश के दिव्यांगजनों के लिए एक बहुत अच्छी खबर। मैं उम्मीद करता हूं कि इस योजना को जल्द से जल्द जो लोग पात्र हैं उनके तक पहुंचाया जाए। मैं सरकार से यही मांग करता हूं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आज की ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ये जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।